आपने घर हॉन्टेड होते हैं ये सुना होगा, मगर स्विमिंग पूल हॉन्टेड है? वेल, ये नया था। movie की स्टोरी फोकस करती है former baseball player Ray Waller पर, जिसका किरदार निभाया है वाइट रसल ने, जो कि Monarch legacy of the monsters में भी थे। लव्ड हिम इन it. ये एक बेसबॉल प्लेयर रहते हैं, मगर किसी बीमारी के चलते इन्हें वो छोड़नी पड़ती है और ये एक नए घर में शिफ्ट होते हैं अपनी बीवी और दो बच्चों के साथ। इनको लगता है कि इनके नए घर के बैकयार्ड में मौजूद स्विमिंग पूल से इनकी बीमारी को एक तरीके की थेरेपी मिलेगी एंड ऑफकोर्स इनके बच्चों को भी पसंद आएगा। मगर इस घर यानी कि इस स्विमिंग पूल से जुड़ा एक इतिहास है जो इस परिवार की जड़ें हिला कर रख देता है, मगर हम बिल्कुल नहीं डरते। क्यों नहीं डरते वो आप देखेंगे इस horror movie में जिसका नाम है night swim. Night swim release हुई इंडिया में 19 जनवरी 2024 को और ये रिलीज हुई इसकी ओरिजिनल English लैंग्वेज में, hindi में ये रिलीज नहीं हुई। movie अब वोपिंग एक घंटा 40 मिनट की है और इसे देखने के लिए आपको काफी सब्र रखना होगा। वो इसलिए ताकि ये movie जल्दी खत्म हो जाए, क्योंकि movie में इवेंचुअली horror या डरावना जैसा कुछ है ही नहीं। movie के डायरेक्टर है Bryce McGuire, जिनकी एज अ डायरेक्टर ये पहली movie है। पहले इन्होंने इसी नाम की एक शॉर्ट movie बनाई थी जो कि 2014 में आई थी। देखिए, एक बहुत ही अच्छी बात है कि नए टैलेंटेड लोगों को एक बड़ा प्लेटफॉर्म मिल रहा है ताकि वो एक अपने डायरेक्शनल डेब्यू को लोगों के सामने रख पाए, एक बड़ी ऑडियंस के सामने। और एक horror के तौर पर उसे दिखाना, I understand it's a very challenging task, मगर अनफॉर्चुनेटली ये हमें इस movie में कुछ ज्यादा दिखा नहीं पाते। movie एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड थी, कोई सस्पेंस बिल्डअप नहीं किया गया और स्टोरी पूरी तरीके से बताई नहीं गई। movie के एंड में स्टोरी बताने की कोशिश जरूर होती है कि जो कुछ भी हो रहा, क्यों हो रहा, बड़े वीक तरीके से। इससे अच्छा तो ये होता कि हमें बताया ही नहीं जाता और हम सस्पेंस में ही रहते, तो शायद एक रीजन रहता हमारे पास थिएटर के बाहर आने के बाद ये बोलने के लिए कि यार movie थी क्या, movie में तो कुछ दिखाया नहीं, सस्पेंस तो खोला ही नहीं। एटलीस्ट हमारा एक एक्साइटमेंट लेवल होता जब हम movie से बाहर आते। मगर अब जब हम movie देखकर बाहर आते तो हम ये सोचते हैं क्या यार, क्या कुछ भी बकवास बना दिया, कुछ भी दिखा दिया, horror तो था ही नहीं। सो, मुझे लगता है कि ऐसी movies को अपना सस्पेंस बनाकर रखना चाहिए रादर देन उसे इतने पुअर तरीके से दिखाने के। movie की कास्टिंग बहुत अच्छी थी। हम वाइट रसल को देखते हैं, कैरी कॉन्डन को देखते हैं, बट इन दोनों ही लोगों को कुछ खास नहीं दिया गया। हाँ, हम थोड़ा बहुत वाइट रसल की एक्टिंग से इंप्रेस जरूर होते हैं, बट अगेन उनके पास कुछ खास था नहीं करने को, बजाय इसके कि वो पागलों की तरह यहाँ वहां भागते फिरे। बच्चों का तो पूछो मत, किसी बच्चे को पता चलेगा कि भाई उनके स्विमिंग पूल से आवाजें आ रही हैं, कोई उनका हाथ पकड़ रहा है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, तो उनकी तो फटकर हाथ में आ जानी चाहिए। बट इस movie में हम दोनों बच्चों को ये कहते हुए देखते हैं कि यार you know what, इन सब के बारे में मम्मी पापा को नहीं बताते, वैसे भी उनकी लाइफ बहुत स्ट्रेस्ड है, हम नई जगह पर आए हैं, एक्सेट्रा एंड एक्सेट्रा।
आई मीन भैया, आपका घर हॉन्टेड है, आपके घर में भूत है, कोई आपका हाथ पकड़ रहा है, आपकी जान पर बनाई है और आपको अपने मम्मी पापा की पड़ी है, क्योंकि उनकी भी कहीं ना कहीं तो जान खतरे में आएगी ना भाई, तो उनको बताओ और निकलो उस घर से। आई मीन आपके घर में एक भूत है, कोई मोबाइल नहीं टूट गया कि भाई चलो मम्मी पापा को नहीं बताते काम चल जाएगा। ये movie horror थी, बट horror होते हुए भी movie में एक भी जंप स्केयर्स नहीं था, कोई भी डरावने सीन्स भी नहीं थे जिससे हमें लिटरली डर लगे। सो आपका मेन पर्पस ही movie देखने का डिफीट हो जाता है। movie ना तो horror को दिखा पाई और नहीं horror क्यों है उसको प्रॉपर दिखा पाई। दोनों में से एक भी प्रॉपरली दिखा पाती तो शायद से ये वॉचेबल होती, बट अनफॉर्चुनेटली मेरे हिसाब से ये movie वन टाइम वॉचेबल भी नहीं है। इसलिए इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए अनफॉर्चुनेटली अगेन मुझे इस movie को रेट करना पड़ेगा अ फाइव आउट ऑफ टेन। अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Stay safe.